So everyone this is Bapan and आज ये स्टार्ट होने वाला कि आईयूपीएसी ऑफ लेक्चर जो नोमेनक्लेचर है भाई उसका पार्ट टू जो आते हैं भाई कि इसके अंदर ISOMERISM के अंदर आते हैं, तो वो हम आज स्टार्ट करने वाले हैं। और ये जो ISOMERISM है टोटल तीन लेक्चर के अंदर होगा। आज होगा पर्टिकुलरली वन शॉट के थ्रू स्ट्रक्चर आइसोमर जो होता है वो पूरा डिस्कस करेंगे हम आज, ओके। इसके बाद जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा वो है क्या जियोमेट्रिकल आइसोमर होगा, एंड देन लास्ट में जो आएगा वो ऑप्टिकल आइसोमर होगा, ओके। तो ये जो तीन पार्ट है ISOMERISM का ये सिंगल शॉट के अंदर खत्म किया जाएगा, ओके। यहाँ पे क्या होगा, concept होगा, क्वेश्चन होगा, ओके। और इसके बाद आपका क्या काम क्या है भाई, आप क्या है जितने पीवाईक्यू आए हैं अभी तक ISOMERISM के अंदर आप पूरा करेंगे और आपका क्वेश्चन ईजिली हो जाएगा, ये मैं गारंटी लेता हूँ, ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। अगर आप मेरे इस चैनल पे नहीं हो तो मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये मैं जो सीरीज़ चला रहा हूँ ऑर्गेनिक का सिंगल शॉट के थ्रू पूरा कंसेप्चुअली, ओके। ये क्या होगा आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, आपकी प्रिपरेशन में एक आ, मतलब बूस्टअप मिलेंगे आपको, ओके। एंड हाँ पी वाई क्यू आपका हर एक हो जाएगा, मैं गारंटी लेता हूँ, ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। तो इससे पहले हम अगर मेरे पिछले वीडियो आपने नहीं देखा आईयूपीएसी वाला तो वो ज़रूर देख के आएगा, ओके, आपको हेल्प मिलेंगे बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे stractural isomer. Stractural isomer basically होता क्या है वो देखेंगे, उसका टाइप्स देखेंगे, उसका टाइप जो होता है वो डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग चीज़ है भाई, वो सब के सब चीज़ हम देखेंगे डिटेल के साथ, ओके। तो आप पूरी कंसंट्रेट के साथ इस वीडियो को देखेंगे, ओके। और अगर आपको समझ में आ रहा है तो नीचे कमेंट में ज़रूर बताना कि भैया हाँ समझ में आ रहे हैं, ओके। और अगर नहीं भी आ रहा है तो वो भी कमेंट में बताना कि भैया समझ में नहीं आ रहे, तो मैं कोशिश करूँगा फिर और अच्छे से समझ समझाने की, ओके, ठीक है। तो देखिए ज़रा सा यहाँ पे क्या है, हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चरल आइसोमर क्या होता है, व्हाट इज स्ट्रक्चरल आइसोमर. देखो पहले तो हम देखेंगे स्ट्रक्चरल आइसोमर का डेफिनेशन, उसके बाद उसका डिफरेंट डिफरेंट टाइप देखेंगे, ओके। तो क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, compound which have same molecular formula. तो एक कंपाउंड है, कोई भी कंपाउंड है जिसके अंदर दो कंपाउंड है, चलो मान लो एक कंपाउंड है एक कंपाउंड है, ओके। तो इसका जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है, इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होगा, इसका मॉलिक्यूलर वेट इसका मॉलिक्यूलर वेट सेम होगा, ओके। तो molecular formula same, molecular weight same, okay. तो molecular same molecular formula, molecular weight same होता है, बट बट डिफरेंट इन स्ट्रक्चर, लेकिन इसका स्ट्रक्चर और इसका स्ट्रक्चर डिफरेंट है, मतलब ये अलग स्ट्रक्चर है, ये अलग स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो देखते हैं भाई कैसे क्या होता है, ओके। तो हमने बताया स्ट्रक्चरल आइसोमर क्या होता है। तो बेसिकली एक कंपाउंड, मतलब कोई भी कंपाउंड है भाई जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम हो, उसका मॉलिक्यूलर वेट भी सेम होता है, लेकिन उसका उसका जो स्ट्रक्चर है वो अलग होगा, डिफरेंट होगा, ओके। तो इसके जो पार्ट है, ओके भाई, कितने कई मतलब इसका जो ये है ना, मतलब जो स्ट्रक्चर आइसोमर है उसको हम बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप से डिवाइड करते हैं, ओके। तो क्या क्या है वो चलिए देखते हैं। जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल ये चेन आइसोमर, ओके। उसके बाद आता है पोजीशन आइसोमर, उसके बाद आते हैं कि मेटामर क्या होता है, उसके बाद फंक्शनल आइसोमर क्या होगा, उसके बाद टोटोमर क्या होगा, उसके बाद रिंग चेन आइसोमर क्या होगा, ओके। तो ये जो चीज़ हमने बताया अभी, जो chain isomer, position isomer, metamer, उसके बाद फंक्शनल ग्रुप आइसोमर, उसके बाद टोटोमर, रिंग चेन आइसोमर, ये चीज़ हम पूरा आ, मतलब डेफिनेशन के साथ क्वेश्चन के साथ डिस्कस करेंगे, ओके। तो फर्स्ट अब डिस्कस करने वाले हैं क्या, हम डिस्कस करेंगे चेन आइसोमर क्या होता है, ओके।
हम देखेंगे चेन आइसोमर क्या होता है। ओके, तो चेन आइसोमर मतलब देखो मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम, तो चेन आइसोमर मतलब क्या है, देखो जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होता है, मतलब मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होगा। ओके, देखो कोई भी स्ट्रक्चरल आइसोमर हो भाई, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना पड़ेगा। ओके, ये याद आपको दिमाग में, मतलब दिमाग में अंदर फिट कर लो भाई, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना चाहिए तभी उसे हम आइसोमर बोलेंगे। ओके, ठीक है, उसके बाद but different in parent and main chain. Okay, लेकिन देखो मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है लेकिन पेरेंट चेन व जो मेन चेन है वो अलग होगा। जैसे एग्जांपल देखो यहाँ पे, जैसे वन टू थ्री फोर, तो कितने कार्बन है भाई कि सी कितने भाई, चार कार्बन है भाई। ओके, यहाँ पे देखिए वन टू थ्री चार, कार्बन चार है तो सी फोर है भाई। उसके बाद हाइड्रोजन देखते हैं कितना हाइड्रोजन, मतलब यहाँ पे कितना हाइड्रोजन होगा, एक दो तीन हाइड्रोजन भाई। ओके, हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन, यहाँ पे कितना भाई, दो हाइड्रोजन, एक दो हाइड्रोजन, यहाँ पे कितना होगा, दो हाइड्रोजन। उसके बाद यहाँ पे कितना होगा, एक दो तीन, तीन हाइड्रोजन, हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन, तो कितना हाइड्रोजन हुआ यहाँ पे, एक दो तीन, उसके बाद चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो एच टेन। ओके, तो सी फोर एच टेन होगा। अब देखो इसका देखो ये क्या है भाई कि मॉलिक्यूलर फार्मूला। तो पहले हम देखेंगे आइसोमर होने के लिए फर्स्ट हम चेक करेंगे मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है या नहीं है। ओके, यहाँ से चेक करो कि कार्बन कितना है, एक दो तीन चार, चार कार्बन है तो सी फोर लिख लिया हमें। उसके बाद यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है, एक दो तीन हाइड्रोजन है भाई, हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन। उसके बाद यहाँ पे एक दो तीन हाइड्रोजन, एक दो तीन हाइड्रोजन, यहाँ पे एक दो तीन हाइड्रोजन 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 हाइड्रोजन, यानी यहाँ पे तीन बॉन्ड है भाई, यानी एक हाइड्रोजन होगा। ओके, तो क्या होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है, मतलब मॉलिक्यूलर फार्मूला दोनों के लिए सेम है। ओके, तो हमने देखो फर्स्ट जो ये चीज़ है भाई मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम सेम देख लिया भाई, C four H ten C four H ten molecular formula same है। ओके, लेकिन बोल रहा है but different in parent and main chain, मतलब पेरेंट चेन जो मेन चेन जो होगा वो डिफरेंट अलग होगा। मतलब यहाँ पे देखें ना, एक दो तीन चार, ये चार कार्बन का मेन चेन था भाई। ओके, चार कार्बन था, लेकिन यहाँ पे देखें वन टू थ्री, ओके, तो यहाँ पे मेन चेन कितना है, तीन कार्बन का है भाई, ठीक है। यहाँ पे पेरेंट चेन जो होता है पीसी पेरेंट चेन, ये कितने कार्बन का, तीन कार्बन का है, यानी यहाँ पे जो पीसी है ये क्या है, चार कार्बन का भाई। तो ये जो अलग है ना भाई, पेरेंट चेन डिफरेंट हो गया, मतलब मेन चेन डिफरेंट हो गया। ओके, तो इसे हम बोलेंगे ऐसे अगर आइसोमर होता है तो हम इसे बोलते हैं क्या, चेन आइसोमर। ओके ओके, उसके बाद नेक्स्ट हम देखेंगे भाई पोजीशन आइसोमर क्या होता है। तो इससे पहले हम पोजीशन आइसोमर को समझे, उससे पहले एक बार चेन आइसोमर फिर से एक बार रिवीजन करता हूँ मैंने। देखो कोई भी मॉलिक्यूलर कंपाउंड है उसका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना चाहिए। किसी भी कंपाउंड है उसको आइसोमर होने के लिए, ओके, अगर आइसोमर है तो उसको पहले क्या होगा, रूल्स फॉलो करना पड़ेगा। एक तो भाई कि मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना पड़ेगा। ओके, अगर वो चेन आइसोमर है तो उसके अंदर जो पेरेंट कार्बन है ना, पेरेंट चेन जो है, पेरेंट चेन के अंदर जो कार्बन है वो अलग होना पड़ेगा, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं भाई पोजिशन आइसोमर में। ओके, जैसे पोजीशन आइसोमर क्या होगा, जैसे पोजीशन देखो भाई सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला, मतलब कोई भी कंपाउंड को आइसोमर होना है तो पहले तो मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना पड़ेगा, ये दिमाग के अंदर फिट कर लो, okay. But have different positions have branch और फंक्शनल ग्रुप, ओके। तो पोजीशन आइसोमर क्या है भाई, देखो पोजीशन आइसोमर मतलब मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होगा, लेकिन क्या होगा फंक्शनल ग्रुप ब्रांच जो है ना वो अलग अलग कार्बन पे, मतलब अलग अलग पोजीशन में होता है, ओके। देखो यहाँ पे डिफरेंट पोजीशंस हैव ब्रांच और functional group, okay, not carbon containing, लेकिन हाँ वो जो फंक्शनल ग्रुप होगा या, या फिर ब्रांच होगा वो कार्बन कंटेनिंग नहीं होगा, अलग अलग चीज़ों से। जैसे यहाँ पे देखो ना भाई, यहाँ से नंबर करो वन टू थ्री फोर फाइव, यहाँ से नंबर करो भाई वन टू थ्री फोर फाइव। तो कितने कार्बन है भाई, देखो कार्बन कितने हैं, फाइव है, हाइड्रोजन देख लेना कितना होगा, फोर्टीन होगा आई थिंक, देख लेना आप मिलाकर। यहाँ पे सी फाइव एच फोर्टीन होगा, ओके। तो कार्बन तो भाई मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम है ना, तो हमने पहला रूल्स फॉलो कर लिया, कोई भी कंपाउंड को आइसोमर होने के लिए पहले मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना पड़ेगा, ये कर लिया। उसके बाद पोजीशन आइसोमर के लिए क्या होगा भाई, डिफरेंट पोजीशन में ब्रांच और ग्रुप को होना चाहिए, ओके, फंक्शनल ग्रुप को। जैसे यहाँ पे देखिए एक दो, दो पोजीशन में ये मिथाइल ग्रुप है, यहाँ पे देखिए वन टू थ्री, यहाँ पे थ्री पोजीशन में मिथाइल ग्रुप है। तो मतलब ये जो डिफरेंट, ये क्या है, डिफरेंट पोजीशंस हैव ब्रांच और फंक्शनल ग्रुप, ये रूल्स फॉलो कर रहा है, यस। यहाँ पे दो पोजीशन में क्या है, मिथाइल ग्रुप है, यहाँ पे थ्री पोजीशन में मिथाइल ग्रुप है, तो ये रूल्स को फॉलो कर रहा है, ओके। तो ये क्या होगा, पोजीशन आइसोमर, ओके, सही है। तो पहले हम चेन आइसोमर डिस्कस किया, उसके बाद हमने पोजीशन आइसोमर को डिस्कस किया। तो पोजीशन आइसोमर फिर से एक बार मैं बता देता हूँ क्या है, ठीक है। पोजीशन आइसोमर क्या है भाई, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होगा, लेकिन वो जो ब्रांच और फंक्शनल ग्रुप जो है ना भाई वो डिफरेंट पोजीशन में होना चाहिए, ओके। जहाँ इस एग्जाम्पल के जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल जो इस एग्जाम्पल पे हमने लिया, दो पोजीशन में मिथाइल ग्रुप है, यहाँ पे इस एग्जाम्पल में तीन पोजीशन में मिथाइल ग्रुप है, तो ये दोनों क्या है, एक दूसरे के पोजीशन आइसोमर है, ओके। नेक्स्ट हम देखेंगे, अब देखो भाई पोजीशन एंड ये जो चीज़ है चेन आइसोमर पोजीशन आइसोमर देख के हम बता सकते हो इसके लिए एक ट्रिक होता है जिसे हम बोलते हैं मैजिक नंबर ट्रिक, ओके। वो क्या है भाई, देखिए जैसे कि एक्स वाई ट्रिक, हमने कोई भी एक कंपाउंड लिया एक्स एंड वाई, मतलब एक लेटर ले लिया, जिसको एक्स को क्या हम बोलेंगे, number of carbon of parent chain. X क्या है भाई, एक्स का मतलब पहले हम देखो इसका जो ट्रिक है, ट्रिक का नाम है मैजिक नंबर ट्रिक, ओके। तो यहाँ पे एक्स एंड वाई लेते हैं भाई, एक्स का मतलब क्या है भाई, number of carbon at parent chain, मतलब पेरेंट चेन के अंदर कितने कार्बन है उसे हम बोलते हैं एक्स, ओके, रिप्रेजेंट करेंगे उसको एक्स तरह। एंड वाई जो है भाई क्या क्या रिप्रेजेंट करेंगे, number of branch of carbon, मतलब कार्बन की ब्रांच को रिप्रेजेंट करेंगे कौन, वाई। तो ये एग्जाम्पल के साथ देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, ओके। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो याद रखना पड़ेगा, if magic number is same, मतलब एक्स वाई दोनों कंपाउंड के लिए सेम होता है, मतलब इसका एक्स वाई अगर थर्टी आता है, इसका अगर आ, कोई दूसरा अगर कंपाउंड है उसका भी एक्स वाई थर्टी आता है, तो मतलब मैजिक नंबर के सेम हुआ ना, थर्टी यहाँ पे थर्टी, तो अगर सेम हुआ तो इसे हम बोलते हैं पोजीशन आइसोमर।
ओके। अगर मैजिक नंबर जो है भाई ये डिफरेंट आएगा तो इसे हम बोलते हैं चेन आइसोमर। क्लियर है भाई? तो चलिए एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं भाई। ओके, यहाँ पे देखिए इसे वन टू थ्री, यहाँ पे वन टू थ्री। तो पहले कोई भी कंपाउंड को आइसोमर होने के लिए पहला जो रूल्स है वो क्या है भाई कि मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना पड़ेगा। तो यहाँ पे मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है क्या? देखिए भाई सी कितना है, तीन है, एंड क्लोरीन कितना है, क्लोरीन कितना है, दो है। यहाँ पे देखिए सी कितना है भाई, थ्री है, क्लोरीन कितना है, दो है। तो मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम है भाई। लेकिन अब इसको हम कैसे कैसे पहचानेंगे भाई कि ये पोजीशन आइसोमर है क्या फिर पोजीशन आइसोमर है या फिर क्या है चेन आइसोमर है। तो कैसे देखेंगे? तो एक्स वाई ट्रिक के थ्रू देखेंगे। कैसे देखेंगे? देखो इसके थ्रू। कैसे? पहले इस कंपाउंड का लिए देखो एक्स एंड वाई लिखेंगे एंड इस कंपाउंड का एक्स एंड वाई देखेंगे क्या है। देखो एक्स का मतलब क्या हुआ? एक्स का मतलब हमने बताया अभी number of carbon at parent chain. तो एक्स का मतलब number of carbon parent chain में कितना है, एक दो तीन, तो तीन। ओके भाई। एंड वाई का मतलब क्या है, number of branch of carbon. तो कार्बन की ब्रांच देखेंगे कितना है। यहाँ पे कार्बन की ब्रांच है कोई नहीं है, यहाँ पे क्लोरीन का ब्रांच है तो क्लोरीन के ब्रांच नहीं लेंगे, तो कार्बन के ब्रांच नहीं है मतलब जीरो। ठीक है। इसका यहाँ पे देखिए जरा सा, यहाँ पे एक्स के एक्स मतलब फिर से number of carbon at parent chain. तो यहाँ पे देखिए वन टू थ्री, थ्री है एक पेरेंट चेन में, एंड जो वाई वाई मतलब number of branch of carbon, carbon के कोई ब्रांच नहीं, ये भी जीरो। तो ये जो देखो थर्टी और यहाँ पे भी थर्टी, तो थर्टी और थर्टी का ऐसे में ना भाई, थर्टी इज इक्वल टू तो थर्टी होता है ना भाई, सेम है। तो अगर सेम होता है तो thirty is equal to thirty मतलब सेम क्या है, सेम अगर होगा तो क्या है, पोजीशन आइसोमर होगा। क्लियर है भाई, समझ रहे हैं आप? अगर ये थर्टी आता था, अगर एक यहाँ पे चलो मान लेते कोई यहाँ पे कार्बन था, ओके, अगर सेकंड में क्या होगा, यहाँ पे एक कार्बन का चेन होता तो ऑब्वियसली ये थर्टी फास्ट हो जाएगा, मतलब डिफरेंट होता, तो इसका मतलब ये क्या होगा, पोजीशन चेन आइसोमर हो जाता, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फिर से और एक एग्जाम्पल है, और भी है एग्जाम्पल देखिए भाई, यहाँ पे one two three four five six, sorry one two three four five six, okay. अब यहाँ पे देखिए देखो भाई, तो कार्बन कितना है सी सिक्स। अब हाइड्रोजन को भाई कैलकुलेट करना ना सेम आएगा, ओके। कितना आएगा देखो भाई, यहाँ पे दो चार, यहाँ पे दो होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यहाँ पे एक नौ दस, तो C six H ten B R two, ठीक है। यहाँ पे भी C six H ten B R two आएगा। अब देख लेना मॉलिक्यूलर फार्मूला मिलाकर, ओके, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक्स वाई देखो, इसका एक्स वाई देखते भाई कि एक्स एंड वाई, इस कंपाउंड का एक्स वाई देखेंगे, एक्स मतलब फिर से हम देखेंगे भाई number of carbon in parent chain, तो यहाँ पे कितने कार्बन है भाई, सिक्स कार्बन है, यहाँ पे भी सिक्स है। एंड नंबर ऑफ वाई मतलब नंबर ऑफ के चेन व ब्रांच ऑफ कार्बन, तो यहाँ पे कार्बन का कोई ब्रांच है नहीं है, तो ब्रोमीन का है, तो यहाँ पे भी जीरो, यहाँ पे भी जीरो, मतलब ये दोनों क्या होता है सेम होता है, तो sixty is equal to sixty होता है, मतलब सेम होगा तो क्या होगा भाई, पोजीशन आइसोमर। ठीक है, आई थिंक क्लियर होगा आपको। ओके, नेक्स्ट हम देखेंगे भाई पोजीशन आइसोमर हो गया, चेन आइसोमर, पोजीशन आइसोमर हमने डिस्कस कर लिया। अब आते हैं मेटामर्स में। ओके, तो मेटामर्स क्या होता है, देखिए मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम, ये तो हर एक चीज में होगा, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना चाहिए, ये दिमाग के अंदर आप फिट कर लो कर लो कर लो। ओके भाई, but have different arrangement और groups from either side of bridging functional group. मतलब ये क्या बोल रहा है भाई, मेटामर्स का मतलब क्या है, देखो भाई, एक तो मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना चाहिए, एंड जो ब्रिजिंग एटम होता है ना भाई, ब्रिजिंग एटम मतलब दो जो हैंड फ्री होता है, ओके भाई, एंड इसके दो हैंड में भी अलग अलग कंपाउंड होना चाहिए। ओके, अगर ये इधर साइड इथाइल हो तो इधर इधर क्या होगा, मिथाइल होना पड़ेगा, तभी हम इसे क्या बोलेंगे, मेटामर बोलेंगे। जैसे यहाँ पे अच्छा ये जो कंपाउंड है ना भाई, मेटामर जो शो करते हैं जो कंपाउंड, उसको हम बोलते हैं बाइवेलेंट एटम। ओके, ये इसको हम बोलते हैं बाइवेलेंट एटम। क्यों बोलते हैं भाई, बिकॉज इसमें अंदर दो वैलेंसी है। देखो ईथर के अंदर इधर भी वैलेंस है, इधर भी वैलेंस है, ओके, दो वैलेंसी होगा तो इसे हम बोलते हैं बाइवेलेंट एटम, और यही मेटामर शो करता है। जैसे कि यहाँ पे ये ईथर हो गया, उसके बाद ये सल थायो ईथर हो गया। ओके, सल्फर के अगर वो ऑक्सीजन की जगह सल्फर होगा तो इसे हम बोलते हैं थायो ईथर। उसके बाद ये क्या है, कीटोन, ये थायोकीटोन, उसके बाद two degree amine, three degree amine, ये क्या है, एस्टर। ओके, जैसे इस एग्जाम्पल को देखें कैसे, यहाँ पे देखो एक कार्बन दो कार्बन, यहाँ पे एक कार्बन दो कार्बन। ओके, इस कंपाउंड देखा कि एक कार्बन दो कार्बन तीन कार्बन, यहाँ पे एक कार्बन। ओके, तो यहाँ पे देखना भाई इधर क्या है भाई, इधर कितना है, दो कार्बन है, इधर दो कार्बन है, ठीक है। तो क्या ये मेटामर शो करेंगे? जी नहीं, ये जो सिंगल कंपाउंड है ना ये मेटामर शो नहीं करेंगे। तो क्या कौन करेंगे, देखो यहाँ पे वन टू थ्री, यहाँ पे देख भाई, यहाँ पे one two three, three carbon है, यहाँ पे वन कार्बन है। हाँ भाई, तो हमने बताया कि भाई बाइवेलेंट एटम के दो साइड में अलग अलग फंक्शन मतलब कि अरेंजमेंट होना चाहिए। ओके, डिफरेंट अरेंजमेंट, अगर इधर इथाइल होगा तो इधर मिथाइल होगा, मतलब इथाइल इथाइल कभी नहीं होगा, मिथाइल मिथाइल कभी नहीं होगा, मतलब दोनों डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप होना चाहिए। तो ये सिंगल, ये जो कंपाउंड है भाई, ये क्या है, ये तो भाई मेटामर्स है, और ये दोनों जो है भाई, ये कंपाउंड और ये कंपाउंड अलग से भी मेटामर है। क्यों? बिकॉज इधर देखो ये कंपाउंड के अंदर दो कार्बन, यहाँ पे दो कार्बन, एक कंपाउंड अलग से हो गया। इस कंपाउंड के अंदर इधर थ्री कार्बन, इधर वन कार्बन, मतलब ये ये तो खुद ही एक आइसो क्या है, मेटामर्स है, और इसके साथ भी मेटामर्स है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, जैसे इधर देखिए भाई, ये कार्बन के यहाँ पे ये क्या है, लेफ्ट साइड, ये क्या है राइट साइड, ये क्या है लेफ्ट साइड, ये है राइट साइड। थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं।
जैसे ये लेफ्ट राइट, ये left side right side side है, यहाँ पे चीज़ें देखो। तो यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में क्या है भाई, ये बेंजीन ग्रुप अटैच है, ओके। राइट साइड में क्या है भाई कि साइक्लोहेक्सेन ग्रुप अटैच है, तो ये एक मेटामर शो करेंगे, यस मेटामर शो करेंगे। एक कंपाउंड में देखो भाई कि ये जो है इसका लेफ्ट साइड में ये चीज़ है और राइट साइड में अलग चीज़ है भाई, तो ये भी मेटामर शो करेंगे। देखो भाई ये दो कंपाउंड कंपाउंड जो है भाई कि वो, वो क्या है अलग अलग से भी मतलब सिंगल भी मेटामर शो करेंगे एंड दोनों अलग अलग ये जो दो कंपाउंड है ये दू, एक दूसरे के साथ भी मेटामर शो करेंगे, ओके। एक तो इंडिविजुअली मेटामर शो कर रहा है एंड उसके साथ साथ ये दोनों अलग अलग भी क्या शो कर रहा है भाई, मेटामरिज्म शो कर रहा है, ओके, समझ रहे हैं आप। उसके बाद हम देखेंगे फंक्शनल आइसोमर क्या होता है। फंक्शनल आइसोमर फंक्शनल ग्रुप आइसोमर बोलते हैं। जैसे कि सेम चीज़ मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होगा, ये तो हंड्रेड परसेंट है भाई। उसके बाद बट क्या डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए, ओके भाई, क्या होना चाहिए, फंक्शनल ग्रुप क्या डिफरेंट होना चाहिए, ओके। तो मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, जैसे कि यहाँ पे देखिए वन नंबर करने के वन टू थ्री फोर, चार कार्बन है भाई, तो यहाँ पे देखिए वन टू थ्री फोर, यहाँ पे भी चार कार्बन है भाई, ओके। लेकिन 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 चार कार्बन तो है, लेकिन यहाँ पे देखो ये जो ग्रुप है भाई कि ये क्या है कीटोन, ये क्या है भाई कि अल्कोहल। तो क्या है भाई अलग अलग ग्रुप है ना भाई, यहाँ पे क्या है कीटोन, यहाँ पे अल्कोहल, ओके। तो ये दोनों क्या हो गया भाई, ये दोनों हो गया functional group isomer, F G I मतलब फंक्शनल ग्रुप आइसोमर, ओके भाई, मतलब मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम सेम होगा, लेकिन इसका जो क्या है फंक्शनल ग्रुप भाई दो कंपाउंड के अंदर डिफरेंट होगा, तो इसीलिए हम इसे बोलते हैं कि फंक्शनल ग्रुप आइसोमर, ओके। अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो ये चीज़ पूरा का पूरा मतलब आपके अंदर आ, मतलब ग्राफ हो जाएगा, ओके भाई, ठीक है। तो, तो अगर इस सेशन को देखने के बाद आप क्या करेंगे, पी वाई क्यू जितने आए हैं isomerism के अंदर वो सब कुछ करेंगे आप, इजीली हो जाएगा, मैं गारंटी लेता हूँ उसका। मैं बार बार क्यों बोल रहा हूँ गारंटी लेता हूँ, क्योंकि मैं भाई मैं भी करा हूँ क्वेश्चन सॉल्व किया होगा, इसीलिए मैं बोलता हूँ कि आप करो हो जाएगा। उसके बाद हम देखेंगे टोटोमरिज्म क्या होता है। देखिए टोटोमरिज्म मतलब क्या होता है, देखो टोटोमर मतलब इंट्रा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन ट्रांसफर, और जो ये हाइड्रोजन प्लस होता है ना इसे हम बोलते हैं प्रोटॉन, ओके। जैसे इंट्रा मॉलिक्यूलर प्रोटॉन ट्रांसफर मतलब यहाँ पे एक H प्लस, ऐसे इसे हम बोलते हैं प्रोटॉन। तो इंट्रा मॉलिक्यूलर मतलब मॉलिक्यूल के बीच में ही प्रोटॉन का ट्रांसफर होगा व हाइड्रोजन का ट्रांसफर होगा, इसे हम बोलते हैं क्या, मेटामर, सॉरी टोटोमर्स, ओके। उसके बाद क्या है भाई, compound having alpha carbon should be sp3। Compound के अंदर क्या होना चाहिए, देखो कंपाउंड को फर्स्ट ऑफ ऑल sp3 मतलब उसके अंदर भाई चार सिग्मा बॉन्ड होना चाहिए, एंड वो जो चार सिग्मा बॉन्ड है मतलब sp3 होगा, एंड उसके पास क्या है अल्फा कार्बन होना चाहिए, ओके।
और जो अल्फा कार्बन होगा, okay, should containing alpha hydrogen, and alpha carbon जो होगा उसके पास क्या होना चाहिए भाई, अल्फा हाइड्रोजन भी होना चाहिए। ओके, तो टोटोमर क्या है भाई, देखो इंट्रा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन ट्रांसफर और प्रोटॉन ट्रांसफर, मतलब मॉलिक्यूल के बीच में ही, एक मॉलिक्यूल के अंदर ही, मॉलिक्यूल के अंदर ही भाई क्या हाइड्रोजन का ट्रांसफर हो रहा है। भाई एग्जांपल करके तो समझ में आ जाएगा पूरा चीज़ आपको। ओके, तो उसके बाद कंपाउंड को अल्फा कार्बन होना चाहिए भाई, क्या अल्फा कार्बन जो होगा वो एस पी थ्री होगा, एंड अल्फा कार्बन जो होगा उसके पास क्या अल्फा हाइड्रोजन भी होना चाहिए। ओके, चलिए देखते हैं भाई क्या होता है। तो टोटोमर को हम तीन तरह से डिवाइड करते हैं भाई। देखिए एक तो भाई होगा one three system, one two system and one five system. Okay, एक तो हो गया वन थ्री सिस्टम, एक हो गया वन टू सिस्टम, एक वन फाइव सिस्टम। ओके, तो अब देखिए भाई कि हर सिस्टम को हम डिस्कस करेंगे। तो पहले देखेंगे वन थ्री सिस्टम। ओके, सिस्टम को देखेंगे तो वन थ्री सिस्टम में बहुत आ, क्या फिर से आ, मतलब एग्जाम्पल आ जाता है, अलग अलग एग्जाम्पल आ जाता है। जैसे कि आएंगे कीटोएनल टोटोमर, उसके बाद देखेंगे नाइट्रो एसिडोनाइट्रो, उसके बाद देखेंगे नाइट्रो ऑक्सीम, ओके, नाइट्रोसो ऑक्सीम, उसके बाद देखेंगे भाई कि imine and enamine. Okay, ठीक है। अब देखो टोटोमर्स पढ़ने के लिए, ओके, समझ रहे हो, टोटोमर्स पढ़ने के लिए एक रूल्स होता है। ओके, तो रूल्स क्या है देखो, और ये अगर समझ में आ रहा है भाई ये जो चीज़ है ये ट्रिक, तो आप हर एक टोटोमरिज्म का क्वेश्चन कर लोगे। ओके, जितने भी मतलब कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन आ जाए आप कर लोगे। ओके, कैसे देखो रूल्स क्या है, तो नंबरिंग करेंगे पहले वन टू थ्री जो टोटोमर में हम करेंगे। ओके, एग्जाम्पल के थ्रू देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो तीन का जो हाइड्रोजन है ना वो वन पर दे देंगे, नंबरिंग करेंगे, उससे पहले नंबरिंग करेंगे, उसके बाद तीन पे जो हाइड्रोजन है वो हाइड्रोजन फर्स्ट को देंगे, एंड जो वन एंड टू के डबल बॉन्ड है ना, वन टू का डबल बॉन्ड जो है भाई, वन एंड टू के बीच में डबल बॉन्ड होता है, वो हम क्या कहाँ शिफ्ट करेंगे, टू एंड थ्री के अंदर शिफ्ट कर देंगे। ओके, जैसे एग्जाम्पल देखिए आप तो इजीली समझ में आएगा। इसे देखो, तो पहले हम पढ़ेंगे कीटोनल टोटोमर। ओके, तो कैसे पढ़ेंगे देखो भाई, मैंने बताया पहले नंबरिंग करो, तो देखो भाई नंबरिंग करो वन टू थ्री, इधर से भी आप कर सकते हो, कोई भी करो। ओके भाई, वन टू थ्री। तो हमने पढ़ा क्या है, पहले तीन का हाइड्रोजन जो है वो वन पे देंगे, मतलब सॉरी थ्री का हाइड्रोजन, नंबरिंग गलत किया मैंने, सॉरी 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 सॉरी, ये कर लेते हैं। ओके, वन टू थ्री। ओके, अब देखो हमने पढ़ा कि थ्री का हाइड्रोजन जाएगा वन पे। ओके, तो यहाँ पे तीन हाइड्रोजन है, तो पहले आप लिख लेते हैं भाई कैसे क्या करेंगे। ओके, जैसे यहाँ पे इसको लिख लेंगे पहले सी एच थ्री, इसके बाद सी डबल बॉन्ड ओ, उसके बाद सी एच टू, एक हाइड्रोजन का हमने लिखा कैसे, ऐसे लिखा।
ठीक है। अब देखो भाई कि तीन का जो हाइड्रोजन है भाई कि ओके, तो नंबर क्या वन टू थ्री, ठीक। अब देखो थ्री का हाइड्रोजन जाएगा कहाँ पर, वन पे, ठीक है। उसके बाद हमने सेकंड जो रूल से क्या था, वन टू का डबल बॉन्ड था वो टू थ्री के अंदर शिफ्ट हो जाएगा, तो ये वन टू का डबल बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट होगा, ठीक है। तो क्या बनेगा फाइनली, क्या बनेगा देखो ये बनेगा C H three C O H double bond C H two. Clear है भाई, आपको शायद समझ में आएगा होगा, समझ में आया है? अगर आ रहा है तो बाकी लाइक करना वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर पहली बार आए तो, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो आता है भाई कि यहाँ पे यहाँ चीज़ को देखेंगे नाइट्रो एसिड और नाइट्रो क्या होता है देखो, फिर से सेम प्रोसेस में हम जाएंगे भाई, ओके। हर कुछ सेम चीज़ के होगा, जैसे कि यहाँ पे नंबरिंग करेंगे वन टू थ्री, हमेशा नंबरिंग कहाँ से होगा भाई कि डबल बॉन्ड जो होता है ना, डबल बॉन्ड जहाँ से स्टार्ट है भाई कि बाइवेलेंट एटम जो जहाँ से स्टार्ट है वहाँ से हम नंबरिंग करेंगे पहले, ओके। तो पहले हमने दे दिया यहाँ पे वन टू थ्री, तो देखो भाई अब क्या होगा, इसका एक हाइड्रोजन, यहाँ पे दो हाइड्रोजन है भाई, दो हाइड्रोजन, तो एक हाइड्रोजन हमने मिटा दिया, एक हाइड्रोजन मिटा दिया, एक हाइड्रोजन यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। तो अब देखो हमने क्या किया था भाई, तीन का हाइड्रोजन जाएगा कहाँ पर, वन पर, एंड दो वन टू का डबल बॉन्ड शिफ्ट होगा कहाँ पर, टू थ्री के अंदर, ठीक है। तो लिखेंगे कैसे, सी एच थ्री, उसके बाद आएंगे C H single double bond N O H O, clear है। नेक्स्ट देखेंगे भाई कि नाइट्रोसो एंड ऑक्सीम की बात करेंगे, ओके। नाइट्रोसो एंड ऑक्सीम में क्या होता है देखिए आप सेम टू सेम चीज़ फॉलो करेंगे भाई। पहले नंबर करेंगे वन टू थ्री, तो दो हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन का ऐसे लिखा हमने काट दिया, उसके बाद ऐसे लिख लिया हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, ठीक है। अब देखो तीन का हाइड्रोजन जाएगा कहाँ पर, वन पर, एंड वन टू का डबल वन जाएगा कहाँ पर, टू थ्री पर, ठीक है। ये जो ट्रिक है मैंने वन टू थ्री टेक्निक वाला, आप अगर इसको मतलब पकड़ लेते हो ना तो हर एक टोटोमर का जितने क्वेश्चन आएंगे आप इजीली कर लोगे, ओके। जैसे C H three single bond C H double bond N, यहाँ पे ओ एच, क्लियर है भाई। उसके बाद हम देखेंगे क्या इमिन एंड इन अमाइन क्या होता है। जैसे enamine in imine and enamine में क्या होगा, सेम टू सेम चीज़ भाई। यहाँ पे नंबर करेंगे वन, उसके बाद यहाँ पे टू, उसके बाद थ्री, उसके बाद यहाँ पे सी एच टू है, दो हाइड्रोजन है तो, तो एक हाइड्रोजन का हमने ऐसे लिख लिया हाइड्रोजन। दो तीन का हाइड्रोजन जाएगा कहाँ पर, जाएंगे भाई कि वन पर, एंड दो वन टू का डबल वन शिफ्ट होगा टू थ्री के अंदर, सेम टू सेम चीज़ है भाई, okay. C H three C H double one C N H two, एच है भाई, ठीक है, ठीक है भाई, क्लियर है भाई। ओके, नेक्स्ट हम देखें भाई कि पहले हम देखो हमने वन थ्री सिस्टम के अंदर जितने सारे क्वेश्चन मतलब ये जो तरीका हो सकता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप हो सकता है, हमने सब कुछ कर लिया। अब आएंगे भाई हम वन टू सिस्टम में। ओके, उसके बाद आएंगे क्या वन फाइव सिस्टम के अंदर, ठीक है। तो हम देखेंगे वन टू सिस्टम क्या होता है, सेम टू सेम चीज़ है, कोई डिफरेंस नहीं है इसमें। ओके, हम क्या करेंगे देखिए वन टू सिस्टम है कि फिर से वन टू थ्री, ठीक है भाई, क्या करेंगे ये जो थ्री हाइड्रोजन वन पे जाएंगे एंड ये इसका डबल वन यहाँ पे आएंगे। मतलब यहाँ पे एक थोड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होता है, जैसे भाई यहाँ पे एक चीज़ ऐसा होगा कि ये जो चीज़ है ना भाई, देखो यहाँ पे चीज़ क्या होगा, देखो भाई हाइड्रोजन जाएगा कहाँ पर, एन एच पे, तो एन एच लिख लिया हमें। उसके बाद यहाँ के डबल कितना भाई, देखो भाई डबल बॉन्ड सी एस हो जाएगा, ठीक है। किसने कैसे किया हमने, देखो भाई फिर से ए हाइड्रोजन जाएगा यहाँ पे एन पे एन हाइड्रोजन ले लिया। ओके, उसके बाद यहाँ पे देखिए भाई कहाँ गए, यस वन टू वन टू का डबल वन देखो टू थ्री के अंदर शिफ्ट कर दिया। ओके, तो यहाँ पे डबल वन था, यहाँ पे आ गया, सॉरी ये चीज़ ऐसा नहीं है भाई, देखो सॉरी ऐसा समझाता हूँ आपको, उधर रुको, ये चीज़ कैसे होगा देखो, अच्छे समझ देखो ये चीज़ कैसे होगा, ये जो एन सी सी एन है ना, तो क्या होगा N triple one C S हो जाएगा। इसको आप याद रखेंगे। इसका जो वन टू सिस्टम है इसका जो ट्रिक है वो ऐसे ही होता है भाई, मतलब सी एन जो है ना भाई वो अलग हो जाएगा, मतलब सी एन जिसके अंदर ट्रिपल बॉन्ड होगा वो ओके पलट जाएगा भाई, ऑपोजिट हो जाएगा साइड, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं भाई वन फाइव सिस्टम के अंदर। वन फाइव सिस्टम क्या होता है देखो भाई, ये चीज़ भी सेम होगा भाई, तो one two three four five, one five system. तो इसमें क्या तीन हाइड्रोजन, तो इसका हमने दो, दो हाइड्रोजन लिखा है इसमें और एक हाइड्रोजन यहाँ पे लिख लिया ऐसे। अब देखो ये हाइड्रोजन को हमने पटा सेंड करेंगे कहाँ पर, वन पे। ओके, एंड ये जो डबल बॉन्ड है यहाँ टू थ्री का वन टू वन टू थ्री का शिफ्ट कर दिया। अब देखो यहाँ पे ये बॉन्ड फिक्स्ड नहीं रहेंगे भाई, ओके समझ रहे हैं आप क्या बोलना चाहते हैं। अब देखो यहाँ पे सिक्स भाई, यहाँ पे डबल बॉन्ड है तो ये डबल बॉन्ड शिफ्ट कर जाए यहाँ पे, ये डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट कर जाए, ठीक है भाई। तो डबल बॉन्ड उसका पोजीशन चेंज होगा इसमें, ठीक है। तो कैसे होगा स्ट्रक्चर, देखो C H two double one C H single one C H double one C O H and यहाँ पे एच, ठीक है भाई।
ओके, ठीक है, क्लियर है, तो ऐसे होगा, ठीक है भाई। उसके बाद आता है भाई रिंग चेन आइसोमर। ओके, आपको अच्छे से समझ में आ रहा है भाई, और अगर नहीं आ रहा है तो भाई आप प्लीज़ आप मतलब ये वीडियो लेक्चर खत्म होने के बाद एक बार रिवीजन करना, उसके बाद पीवाई को करना, तो आपको हर एक कंसेप्ट मैं कैसे क्या बताना चाहता हूँ आपको वो चीज़ आपको हर एक चीज़ क्लियर होती जाएगी। ओके, उसके बाद रिंग चेन आइसोमर क्या होगा, रिंग एक तो रिंग ऐसे होगा भाई, देखो रिंग चेन आइसोमर क्या होता है भाई, एक तो अंदर रिंग होगा ऐसे, कोई भी एक रिंग है, एक चेन है ऐसे भाई, एक चेन हो गया। ओके, उसके बाद ये अगर ऐसे एक ये हो सकता है, ये एक रिंग हो गया, ओके, तो क्या होगा भाई, देखो रिंग चेन मतलब सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला हुआ है, उसके बाद one complete ring and other is chain, तो एक कंप्लीट हमने रिंग बना लिया एंड एक कंप्लीट रिंग बना लिया एंड अदर क्या एक चेन बना लिया भाई, ठीक है भाई। अगर कोई कंपाउंड के अंदर रिंग भी है चेन भी है उसे हम बोलते हैं ring chain isomer. Okay, next हम देखेंगे भाई, आ, अच्छा इससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है देखें, इसे ये जो इंपॉर्टेंट चीज़ भाई कि total number of sigma bond and pi bond तो and lone pair in all the tautomeric form are same, मतलब टोटोमर के अंदर जो पहले जो स्ट्रक्चर था, ओके, उसके अंदर जो pi bond, lone pair and sigma bond होगा, टोटोमर करने के बाद भी जो स्ट्रक्चर बनेगा उसके अंदर भी सेम टू सेम चीज़ होगा। जैसे यहाँ पे देखें ना, यहाँ पे तो यहाँ पे हमें कहेंगे वन टू थ्री, तो अगर इसका टोटोमर कैसे होगा भाई, तो वन टू का डबल बॉन्ड टू थ्री के अंदर शिफ्ट कर दिया एंड थ्री का हाइड्रोजन बाकी एक जो एक हाइड्रोजन यहाँ पे लेंगे वन पे शिफ्ट करेंगे। ओके, तो क्या होगा देखो एक दो यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ एच, तो यहाँ पे देखना भाई कितना पाई बॉन्ड है कितना सिग्मा बॉन्ड है। देखो भाई यहाँ पे देखें कितना पाई बॉन्ड सिग्मा बॉन्ड, कलर चेंज कर लेते हैं पेंट का, जैसे यहाँ पे देखें एक दो तीन हाइड्रोजन, मतलब यहाँ पे एक दो तीन हाइड्रोजन था, ओके, तो यहाँ पे one two three four five six seven eight, यहाँ पे नाइन, तो यहाँ पे नाइन क्या था सिग्मा बॉन्ड थे एंड एक पाई बॉन्ड थे। यहाँ पे देखिए जरा सा एक दो तीन, ओके तीन, यहाँ पे कितना है देखो भाई कि एक दो तीन चार, ओके पाँच छः, ऑक्सीजन का तो सात, ओके ठीक है, नाइन सिग्मा बॉन्ड होगा भाई। कैसे होगा देखें फिर से एक बार, एक दो तीन, ओके चार पाँच पाँच दो, आ, ये कार्बन है भाई कार्बन, यहाँ पे दो होगा पाँच छः सात, यहाँ पे आठ और यहाँ पे एक ओ एच के साथ, ओ एच का स्ट्रक्चर कैसे होता है देखो ऐसे ओ एच, तो मतलब ये जो बॉन्ड है, ये जो बॉन्ड है ओके। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात सात, ये जो चीज़ है आठ एंड यहाँ पे नौ, तो नाइन क्या है भाई सिग्मा बॉन्ड एंड एक ही क्या है पाई बॉन्ड, ओके। तो सेम टू सेम स्ट्रक्चर यहाँ पे भी होगा, ओके भाई। इसका जो टोटोमर का फॉर्म क्या होगा भाई, यहाँ पे भी अप कर लेंगे तो यहाँ पे भी सेम टू सेम आएंगे, ओके ठीक है। कैसे करेंगे इसको देखो भाई, यहाँ पे फिर से नंबर करो इसका वन टू थ्री, तो पहले स्ट्रक्चर ऐसे ड्रॉ करेंगे वन, तो यहाँ पे थ्री का जाएंगे ओ एच ऊपर, ओ एच ऊपर गया, वन टू का डबल बॉन्ड यहाँ पे आएंगे, उसके बाद ये जो चीज़ है भाई एंड यहाँ पे, ओके। तो आप काउंट कर लेने में देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल कितना होगा आठ। जैसे यहाँ पे देखिए भाई कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यहाँ पे भी आठ सिग्मा बॉन्ड होगा एंड कितना पाई बॉन्ड कितना है भाई, थ्री पाई बॉन्ड है, यहाँ पे भी आठ सिग्मा होगा एंड थ्री पाई बॉन्ड अभी भी, ओके। तो आप आप यहाँ पे देखेंगे और यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे अच्छे से, मतलब ड्रॉ करेंगे तो आपका पूरा चीज़ आपको देखने को मिलेंगे कि सेम पाई बॉन्ड होगा, सेम सिग्मा बॉन्ड होगा, सेम लोन पेयर होगा, ठीक है। हम अब प्रायोरिटी ऑर्डर की बात करें तो देखो भाई इतने सारे हमने पढ़ लिया, ओके। अब देखो प्रायोरिटी ऑर्डर कैसे, किसको प्रायोरिटी ज़्यादा देंगे, पहले हम देंगे रिंग को, रिंग आइसोमर को, उसके बाद टोटोमर को, ओके। उसके बाद देंगे भाई कि एफ क्या मतलब फंक्शनल ग्रुप आइसोमर को, उसके बाद देंगे मेटामर को, उसके बाद चेन को एंड लास्ट में आता है पोजीशन, ओके। तो प्रायोरिटी ओके और, और अकॉर्डिंग चलेंगे तो पहले देंगे आर को मतलब रिंग आइसोमर, उसके बाद टोटोमर, उसके बाद क्या है भाई एफ मतलब क्या है भाई फंक्शनल ग्रुप आइसोमर, उसके बाद मेटामर, उसके बाद क्या है चेन आइसोमर, उसके बाद पोजीशन आइसोमर लास्ट में आता है, ठीक है। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाता है भाई कि, कि find the total number of structure isomer कैसे निकालें, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है भाई। और ये जो चीज़ है भाई कि मैंने आईयूपीएसी में पूरा चीज़ क्लियर कर दिया कैसे ड्यू निकालते हैं भाई, ओके। ड्यू अगर निकालना नहीं आता तो आप वहाँ पे जाके पूरी चीज़ देखिए भाई अच्छे से, मतलब क्लियर हो जाएगा। डी डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन बोलते हैं इसे, कैसे निकलेगा, ये सारे के सारे चीज़ आप इजीली समझ जाओगे, ओके। जैसे यहाँ पे ड्यू कैसे निकालें देखते आ, अच्छा उससे पहले कि देखेंगे भाई, अगर डी यू जीरो होता है तो ओपन चेन होगा, अगर डी यू वन होता है तो भाई एक पाई होगा एक रिंग होगा, समझो पहले। अगर डी यू पहले एक कंपाउंड है भाई उसका डी यू निकालो, अगर डी यू जीरो होता है तो उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ जो आइसोमर बनेगा वो क्या है भाई ओपन चेन आइसोमर, मतलब वहाँ पे कोई भी रिंग आइसोमर नहीं बनेगा, सिर्फ और सिर्फ open chain isomer, open chain isomer, okay. अगर डी यू वन होता है भाई, ओके, कोई भी टू होता है, ओके, डी यू, तो क्या होगा एक पाई होगा एक रिंग होगा। कैसे, यहाँ पे देखें अच्छे से चीज़ को फॉलो करें, ओके।
हैंग हो गया भाई, ओके। जैसे इस कंपाउंड के अंदर डी यू देखिए कैसे निकाले, तो डी यू कैसे निकाले भाई, डी यू देखिए तो डी यू जो होता है पहले देखो भाई फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है भाई कि carbon plus one minus hydrogen plus halogen minus nitrogen upon two, ये चीज़ है भाई डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन निकालने का ये तरीका है। ओके, तो कार्बन कितना है भाई, कार्बन कितना है चार प्लस वन, उसके बाद माइनस हाइड्रोजन कितना है टेन, हैलोजन कितना है भाई जीरो, ये क्या है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन कितना है भाई नाइट्रोजन जीरो अपॉन टू, तो क्या है भाई चार वन पाँच और यहाँ पे दस अपॉन टू मतलब यहाँ पे भी पाँच, तो क्या हो गया जीरो हो गया। मतलब क्या बोल रहा है देखो, अगर जीरो होता है, मैंने अभी बताया जीरो मतलब ओपन चेन होगा, मतलब यहाँ पे क्या ओपन चेन होगा, ओपन चेन मतलब देखो कार्बन कितने का है, कार्बन चार का है देखो, एक दो तीन, वन टू थ्री फोर, ये एक कंपाउंड हो सकता है। और क्या हो सकता है एक दो वन टू थ्री और यहाँ पे चार फोर, ये हो सकता है। और हो सकता है क्या नहीं, तो इसका दो ही केवल आइसोमर पॉसिबल होता है। देखो भाई अगर डी यू जीरो होता है तो मतलब ओपन चेन होगा, ओपन चेन में देखो भाई कितने कार्बन है, चार कार्बन है, तो चार कार्बन का मैक्सिमम एक रिंग हो सकता है, एक दो तीन चार, ये एक हो गया। उसके बाद क्या हो सकता है, उसके बाद हो सकता है एक दो तीन कार्बन का हो सकता है, एक भाई कि इसका सब्स्टिट्यूट हो सकता है भाई चार, ठीक है। तो इसका आइसोमर कितना होगा, टू आइसोमर, दो आइसोमर होगा। ओके ठीक है, समझ में आ रहा है क्या? हाँ जी। अब देखो यहाँ पे इसका निकालो भाई डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन कैसे निकाले, इसका इसका डी कितना होगा, कार्बन प्लस वन मतलब कार्बन प्लस वन मतलब पाँच हो गया, माइनस हाइड्रोजन प्लस के nitrogen, hydrogen plus halogen minus nitrogen मतलब इस जीरो है भाई, तो अपन टू, मतलब यहाँ पे कोई भी हैलोजन नहीं है, नाइट्रोजन मतलब चार, आठ बाई दो मतलब चार, मतलब इसका हो गया वन। अब देखो वन मतलब क्या होगा, पाई आएगा, रिंग आएगा, मैंने बताया अभी। देखिए यहाँ पे अगर वन होता है तो क्या होगा, एक पाई होगा एक रिंग होगा, ठीक है। तो क्या होगा देखिए कार्बन कितने का चार है, तो चार पहले मैक्सिमम, पहले तो हम ओपन ओपन की तरह देखेंगे भाई, तो एक दो एक दो तीन मतलब वन टू थ्री फोर, उसके बाद एक दो तीन, मैक्सिमम ये आ सकता है भाई। तो चार कार्बन भाई वन टू थ्री फोर, हमने बताया एक पाई होगा एक रिंग होगा, तो एक पाई मतलब देखो भाई कितने पॉसिबल है भाई, पहले देखो के देखो एक पाई मतलब कि पाई हो, पाई होगा रिंग होगा। अब देखो पाई मतलब एक ही तो नहीं है, देखो कार्बन चार है तो चार पॉसिबिलिटी कितना है भाई, उसको ड्रॉ कैसे कैसे कर सकते हैं आप। ओके, जैसे एक चार वन कार चार, चार कार्बन कैसे भी ड्रॉ कर सकते हैं, और एक दो तीन और एक चार ऐसे ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हैं। ओके, इसके अंदर पाई देखो कितना लगा सकते हो आप, देखो यहाँ पे एक पाई हो सकता है, एक हो गया, उसके बाद कहाँ पर लगा सकते हो आप, ओके ये एक स्ट्रक्चर होगा। उसके बाद यही क्या स्ट्रक्चर कैसे देखो भाई, यहाँ पे ऐसे एक दो तीन यहाँ पे भी लगा सकते हो भाई, तो यहाँ पे लगाओ, यहाँ पे लगाओ, सेम होता है यहाँ पे। तो इसका वन एक हो गया, ये दो हो गया। इसके बाद यहाँ पे देखो भाई यहाँ पे एक लगा, ऐसे लगा सकते हो, ओके, ऐसे लगाओ, ऐसे लगाओ, तीन हो सकता है। तो इसके लिए टोटल टोटल कितना हुआ, तीन आइसोमर। ओके, ये तो क्या होगा, नॉर्मल पाई हो गया भाई। अब देखो रिंग क्या है, देखो चार कार्बन का कितना है भाई, एक दो तीन चार, ओके। तो ये एक रिंग हो गया भाई, चार कार्बन का एक रिंग हो गया। और क्या हो सकता है भाई, तीन कार्बन का एक रिंग हो सकता है और उसके साथ एक ऐसे बॉन्ड हो सकता है भाई। तो टोटल कितना है यहाँ पे, टू आइसोमर आइसो। तो ये दो मिला के टोटल फाइव आइसोमर बनता है। और क्वेश्चन में ऐसे ही पूछेंगे कि अगर बोल देंगे भाई कि सी फोर एच टाइप में how many isomers, okay, how many types of isomers are present in C four H ten compound, okay. और उसमें बताएंगे आपको भी वहां पे रिंग क्या होगा, यहाँ पे क्या रिंग होगा एंड चेन, चेन कितना होगा। तो यहाँ पे चेन आइसोमर कितना होगा, चेन आइसोमर टोटल तीन है भाई, रिंग आइसोमर टोटल दो है, तो टोटल फाइव आइसोमर होगा। उसमें भी दो रिंग होगा, दो तीन रिंग होगा, तीन क्या होगा भाई, चेन होगा, ओके। अगर आपको समझ में आया तो अच्छी बात है, अगर नहीं समझ आया तो फिर से आप मेरे वीडियो को बैक करिए, देखिए, अच्छे से समझ में आएगा, ओके। उसके बाद ये जो ये जो ये दो चीज़ें है कि आप करेंगे, होमवर्क है आपका, ओके। मैंने बता दिया कैसे करेंगे, आप कर ले करोगे। उसके बाद ये जो जो ट्रिक है भाई, ओके, अगर ये ट्रिक अच्छा मतलब आपको याद रहा था तो आपको मतलब हर एक जो isomerism के क्वेश्चन है भाई वो निकालना नहीं पड़ेगा। कैसे, तो ये ट्रिक क्या है भाई, total number of structural isomer of alkene, alkene के लिए, किसके लिए भाई, एल्कीन, अगर उसका डी यू जीरो होता है तो ओके। तो अगर कार्बन नंबर वन होगा तो इसके लिए वन, अगर कार्बन दो होता है तो इसके लिए वन होगा, कार्बन तीन तो इसके लिए वन, चार कार्बन चार होगा तो उसके लिए दो आइसोमर होगा, कार्बन पाँच के लिए तीन आइसोमर होगा, कार्बन अगर सिक्स होता है तो पाँच आइसोमर होगा, अगर सेवन होता है तो नौ आइसोमर होगा, आठ होगा तो अठारह होगा, नाइन होगा थर्टी फाइव, टेन होगा तो ठीक। तो इसका जो ट्रिक है कैसे, देखो आप याद रखो ऐसे, triple one two three five, okay, nine अठारह, नाइन अठारह, thirty five seventy five, okay, triple one two three five, okay, triple one two three five, जैसे यहाँ पे एक दो तीन, triple one two three five nine अठारह thirty five seventy five, triple one two three five nine अठारह thirty five seventy five, okay, two three triple one two three five nine अठारह thirty five seventy five, okay. यहाँ पे देखिए जरा सा, यहाँ पे कार्बन चार है तो हम फिर से डी निकाले, नो भाई डी कैसे निकाले, अगर हाँ अब डी निकाल सकते हो, डी अगर निकालो इसका, अगर जीरो होता है तो, अगर डी यू इसका जीरो आता है तो क्या होगा भाई, कार्बन चार है तो कार्बन चार पे देखो ये जो चीज़ है भाई, मतलब इसका पॉसिबल आइसोमर क्या है, टू आइसोमर, मार होगा। ओके तो आप पहले डी निकालेंगे, अगर डी जीरो आता है तभी ये पॉसिबल है भाई। डी जीरो होता है तो कार्बन चार है तो चार कार्बन में देखो क्या होता है भाई, चार कार्बन में दो आइसोमर पॉसिबल है। ओके भाई तो दो आइसोमर, तो ऐसे क्या होगा भाई, आइसोमर को ड्रॉ करना नहीं पड़ेगा, अलग अलग चीज़ से मतलब देखना नहीं पड़ेगा कितना आइसोमर ड्रॉ करके होता है, ऐसे मतलब बहुत टाइम बच जाएगा आपके लिए। ओके तो ये आपका होमवर्क है भाई। ओके आप बताएं करेंगे प्रैक्टिस में। उसके बाद ये जो चीज़ है भाई, okay total number of structure isomer in substitute benzene, मतलब total number of structure isomer in substitute benzene, benzene के अंदर कैसे हम आइसोमर को डिफाइन करेंगे। ओके जैसे ये एक बेंजीन है, ठीक है, बेंजीन में हमेशा इस पोजीशन में एक ग्रुप होता है। ओके इसको हम बोलते हैं ऑर्थो पोजीशन, इसको हम बोलते हैं मेटा पोजीशन, इसको बोलते हैं पैरा पोजीशन। ठीक है भाई, समझो हमेशा इसमें का कोई भी ग्रुप होगा, इसमें क्या ortho position, this is meta position, this is para position. Okay अब देखिए इसका मैंने क्या बताया, इसका फंक्शन कैसे है, इसका एक, मतलब एग्जाम यूज कैसे होता है। ओके तो देखिए y can be placed anywhere, मतलब y जो है देखो ये जो x है भाई ये फिक्स्ड है, y यहाँ पे भी लग सकता है, y यहाँ पे भी लग सकता है, y यहाँ पे भी लग सकता है। ठीक है, अगर x एंड y होता है सिर्फ, मतलब ये जो फिक्स्ड है x है भाई ये फिक्स्ड होगा एंड y सिर्फ, देखो हमने क्या किया, देखो ये x फिक्स होता है, उसके बाद दीजिए y है, y मतलब एक ही y है, मतलब वो y ऑर्थो भी हो सकता है, मेटा भी हो सकता है, पैरा भी हो सकता है, एक ही होता है y, तो उसके लिए आइसोमर टोटल तीन आइसोमर होगा। अगर x फिक्स्ड है, x तो भाई फिक्स्ड होगा, ऐसा हम देखेंगे नहीं, तो क्या होगा अगर दो y होता है, मतलब यहाँ पे भी y, यहाँ पे भी y, यहाँ पे दो y हो सकते हैं। ओके तो यहाँ पे सिक्स होगा। अगर ऑर्थो मेटा पैरा तीनों पे y y y है तो भाई सिक्स होगा उसका आइसोमर। ओके अगर ऑर्थो मेटा पैरा यहाँ पे भी y होता है तो उसके लिए भाई क्या होगा भाई, एक दो तीन चार, चार वाई होता है, मतलब इसका भी तीन होगा आइसोमर। और सिर्फ और सिर्फ क्या वाई एंड जेड होता है, मतलब एक्स फिक्स्ड है, यहाँ पे वाई यहाँ पे जेड है भाई, तो इसके लिए टोटल आइसोमर क्या था टेन होगा। ओके तो ये चीज़ फिर से देखेंगे, एक्स फिक्स होता है भाई, अगर सिर्फ एक्स एंड वाई होता है तो उसके लिए भाई थ्री आइसोमर होगा। ओके उसके बाद एक्स वाई वाई होगा तो भाई कि तीन होगा, अगर तीनों पे तीन वाई होता होता है तो वो क्या सिक्स के होगा, अगर चार वाई होता है भाई इसके लिए थ्री होगा, वाई जेड होगा तो इसके लिए भाई क्या होगा टेन होगा। इसका एग्जाम्पल कैसे करेंगे देखिए, इसको समझे कैसे, जैसे ये कंपाउंड है भाई, ओके ये क्या है, ये ग्रुप है भाई, मैंने बताया ना अभी ये ग्रुप है भाई, ग्रुप है, ये क्या है भाई, वाई है, ब्रोमीन वाई है, यानी कि जेड है। देखिए जरा सा, ये क्या है, एक्स है भाई, तो ग्रुप में हमेशा एक्स फिक्स होगा, मैंने बताया अभी अभी। ये क्या है, ब्रोमीन एक्स है भाई, वाई है, वाई एंड क्लोरीन क्या है, जेड है, ये जेड है, मतलब अलग अलग चीज़ है। तो इसके लिए कितना आइसोमर होगा, टेन आइसोमर होगा। कैसे, यहाँ पे देखें हमने बताया अभी, ग्रुप फिक्स्ड होगा, वाई होता है एंड जेड होता है, तो कितना होगा, टेन होगा। इसके अंदर यहाँ पे देखे भाई ये ग्रुप है भाई एक्स, ओके उसके बाद ब्रोमीन मतलब ये क्या है, वाई है, क्लोरीन मतलब सॉरी थोड़ा सा मिस्टेक हुआ मेरा, रुके रुके।
बताया सही लेकिन हाँ गलत लिख दिया, सॉरी सॉरी सॉरी। देखिए क्या होता है, देखो ये क्या है, बेंजीन है भाई, ये तो बेंजीन है, बेंजीन के ऊपर ग्रुप कौन सा है, ये एक्स है भाई, ओके। ये क्या है, वाई है, समझ में आ रहा है। ये तो एक बेंजीन है, ये क्या है, बेंजीन है, मतलब ये जो है ये बेंजीन है, उसके ऊपर बी आर क्या है, एक्स है भाई, ये फिक्स्ड होगा। उसके बाद ये पहला होगा एक्स, उसके बाद वाई आता है, तो एक्स एंड वाई आएगा, मतलब एक्स एंड वाई आएगा, मतलब ये यहाँ पे कितना आइसोमर होगा, थ्री आइसोमर पॉसिबल, ओके। उसके बाद ये बेंजीन, उसके बाद ग्रुप क्या है भाई, एक्स ग्रुप है भाई, उसके बाद क्या क्लोरीन दो है, मतलब ये वाई होगा। नेक्स्ट फर्स्ट एक्स आता है, एक्स मतलब ग्रुप जो होता है बेंजीन के ऊपर, तो ब्रोमीन एक ग्रुप है भाई, एक्स हो गया। उसके बाद वाई कितना है, वाई कॉमा वाई, तो एक्स वाई वाई मतलब एक्स वाई वाई मतलब इसका टोटल आइसोमर सिक्स होगा, ठीक है। उसके बाद देखा भाई कि ये बेंजीन है भाई, उसके बाद क्या है ब्रोमीन मतलब ये एक्स हो गया, उसके बाद क्लोरीन मतलब वाई हो गया, यानी आयोडीन मतलब अलग कंपाउंड है मतलब जेड होगा, तो मतलब एक्स वाई जेड, तो एक्स तो फिक्स होता है भाई, उसके बाद वाई एंड जेड होगा, तो मतलब इसका इसका जो आइसोमर टोटल टेन होता है, ओके, ठीक है। तो यही था आज का क्लास, ओके। आई होप आपको पूरा चीज़ क्लियर हो रहा है। अगर भाई नहीं क्लियर हुआ तो ओके, तो एक बार फिर से इस वीडियो लेक्चर को देखें, धीरे से धीरे धीरे देखेंगे भाई, एंड हर एक चीज़ कंप्लीट हो जाएगा, मतलब आपको समझ में आएगा, ओके। ये मैं गारंटी लेता हूँ क्योंकि आ, मैं भाई पढ़ रहा हूँ, मैं भी पढ़ रहा हूँ भाई, ओके, और मैं भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ, हो जा रहा है भाई। अगर मेरा हो रहा है तो आपका भी होगा, ओके। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा, अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो, ओके। सो नेक्स्ट में आएगा optical isomer one shot, then next आएगा आ, जो ये है geometrical isomer one shot, okay. तो तीन शॉर्ट के थ्रू, थ्री शॉर्ट के थ्रू हम पूरा ISOMERISM को खत्म करेंगे, ओके। सो आप तो तब तक के लिए पढ़ते रहे, मेहनत करते रहे। Thank you, all the best, और क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए ज़्यादा, ओके। तो थैंक यू सो मच।